नमस्कार साथियों, हिंदी netshala में आप सभी का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। आप सभी जानते हैं अपने इस चैनल पर हम उच्च स्तरीय हिंदी की प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं और उसी क्रम में हम कक्षा 11 के लिए निर्धारित एनसीईआरटी की पुस्तक आरोह का अध्ययन कर रहे हैं। आरोह के अंतर्गत आज हम पांचवा पाठ पढ़ेंगे, गलता लोहा। गलता लोहा के लेखक शेखर जोशी हैं। तो सर्वप्रथम हम शेखर जोशी के विषय में परिचय प्राप्त करेंगे और उसके बाद हम अपनी जो आज का पाठ है गलता लोहा उसको पढ़ेंगे। शेखर जोशी से आप अच्छे से परिचित हैं, इनका यह चित्र दिया हुआ है। ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इनके, इनका जो कहानी संग्रह है कोसी का घटवार, उसी की कहानी है इसी शीर्षक से कोसी का घटवार हम पूर्व में इस चैनल पे पढ़ चुके हैं। नेट के सिलेबस में है, असिस्टेंट प्रोफेसर के सिलेबस में है, इसीलिए मैंने आपसे कहा कि शेखर जोशी नई कहानी आंदोलन के प्रमुख हस्ताक्षर हैं और आप इनसे परिचित भी होंगे यदि पूर्व से आप हिंदी साहित्य की तैयारी कर रहे हैं। इनकी एक बहुत ही फेमस कहानी संग्रह है दाज्यू, उसी की पंक्तियों से इस पाठ को, इस जो है पाठ है इसको प्रारंभ किया गया है। अंतर की घुमड़ती वेदना को आंखों की राह बाहर निकाल लेने पर मनुष्य मनुष्य जो भी निश्चय निश्चय करता है वे भावुक क्षणों की अपेक्षा विवेकपूर्ण होते हैं। ये इनकी दाज्यू कहानी संग्रह या दाज्यू कहानी से लिया हुआ है। अब शेखर जोशी का परिचय प्राप्त करते हैं। वैसे मैंने हमेशा ही ये रहा है कि लेखक का जो मैं थंबनेल लगाती हूँ वहाँ पर फोटो ज़रूर लगा देती हूँ ताकि धीरे-धीरे आप हिंदी साहित्य के सभी लेखकों से परिचित हो पाएँ। शेखर जोशी, जन्म सन 1932, अल्मोड़ा, उत्तरांचल। प्रमुख रचनाएं हैं कोसी का घटवार, साथ के लोग, दाज्यू, हलवाहा, नौरंगी बीमार है, एक पेड़, ये तो है कहानी संग्रह। और शब्द चित्र संग्रह कौन से हैं? एक पेड़ की याद। सम्मान कौन सा है? पहल सम्मान। पहल पत्रिका काफी फेमस हुई थी उस समय। पिछली सदी का छठवां दशक हिंदी कहानी के लिए युगांतकारी समय था। कौन सा? छठवां दशक। वो क्या था? हिंदी कहानी के लिए काफी फेमस वो रहा है। काफी अलग तरीके की कहानियां उसमें लिखी गई हैं। एक साथ कई युवा कहानीकारों ने अब तक चली आती कहानियों के रंग ढंग से अलग तरह की कहानियां लिखने शुरू की और देखते देखते कहानी की विधा साहित्य जगत के केंद्र में आ खड़ी हुई। उस पूरे उठान को नाम दिया गया नई कहानी आंदोलन। इस आंदोलन के बीच उभरी हुई प्रतिभाओं में शेखर जोशी का स्थान अन्यतम है।
उनकी कहानियाँ नई कहानी आंदोलन के प्रगतिशील पक्ष का प्रतिनिधित्व करती हैं। समाज का मेहनतकश और सुविधाहीन तबका उनकी कहानियों में जगह पाता है। निहायत सहज और आडंबरहीन भाषा शैली में वे सामाजिक यथार्थ के बारीक नुक्तों को पकड़ते और प्रस्तुत करते हैं। उनके रचना संसार से गुजरते हुए समकालीन जनजीवन की बहुत विडंबनाओं को, बहुविध विडंबनाओं को महसूस किया जा सकता है। ऐसा करने में उनकी प्रगतिशील जीवन दृष्टि और यथार्थ बोध का बड़ा योगदान रहा है। तो ये नई कहानी आंदोलन के कवि हैं, लेकिन प्रगतिशील विचारधारा और यथार्थ चित्रण इनकी कहानियों की विशेषता रहा है। बात करूँ प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से तो कोसी का घटवार, यह इनका फ़ेमस कहानी संग्रह है, लेकिन दाज्यू के लिए ये पुरस्कृत भी हैं। तो ये दो नाम आपको अवश्य याद रखने हैं। अब शेखर जी की कहानियाँ विभिन्न भारतीय भाषाओं के अतिरिक्त अंग्रेज़ी, पॉलिश और रूसी में भी अनुदित हो चुकी हैं। उनकी प्रसिद्ध कहानी दाज्यू पर चिल्ड्रंस फ़िल्म सोसाइटी द्वारा फ़िल्म का निर्माण भी हुआ है। अब यदि आप इलेवेंथ के लिए पुस्तक को पढ़ रहे हैं तो आपके पाठ्य पुस्तक में पीछे जो प्रश्न उत्तर दिए हैं वो आपको करने हैं प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अर्थ, क्योंकि अभी ये केवीएस के सिलेबस में है तो आपको प्रश्न आपका बनता है कि कौन सी प्रसिद्ध कहानी पर शेखर जोशी को चिल्ड्रंस फ़िल्म सोसाइटी के द्वारा इनकी कौन सी प्रसिद्ध कहानी पर फ़िल्म का निर्माण हुआ? तो सही उत्तर है दाज्यू। दूसरा प्रश्न बन सकता है कि कौन से लेखक हैं जिनकी दाज्यू कहानी पर चिल्ड्रंस फ़िल्म सोसाइटी द्वारा फ़िल्म का निर्माण हुआ? तो उत्तर होगा शेखर जोशी। दोनों तरीके से आपसे पूछा जा सकता है। गलता लोहा शेखर जोशी की कहानी कला का प्रतिनिधि नमूना है। समाज के जातिगत विभाजन पर कई कोणों से टिप्पणी करने वाली यह कहानी इस बात का उदाहरण है कि शेखर जोशी के लेखन में अर्थ की गहराई का दिखावा और बड़बोलापन जितना ही कम है, वास्तविक अर्थ गांधीर्य उतना ही अधिक। ये आपने कोसी का घटवार में भी महसूस किया हुआ था। लेखक की किसी मुखर टिप्पणी के बगैर ही पूरे पाठ से गुजरते हुए हम ये देख पाते हैं कि एक मेधावी किंतु निर्धन ब्राह्मण युवक मोहन किन परिस्थितियों के चलते उस मनोदशा तक पहुँचता है जहाँ उसके लिए जातीय अभिमान बेमानी हो जाता है। सामाजिक विधि निषेधों को ताक पर रखकर वह धनराम लोहार के ऑफ़र पर बैठता ही नहीं, उसके काम में भी अपनी कुशलता दिखाता है। मोहन का व्यक्तित्व जातिगत आधार पर निर्मित झूठे भाईचारे की जगह मेहनत कशों के सच्चे भाईचारे की प्रस्तावना करता प्रतीत होता है, मानो लोहा गलकर एक नया आकार ले रहा हो। इसीलिए जो कहानी का शीर्षक है गलता लोहा, वो पूरी तरीके से सार्थक हो जाता है। इन चंद पंक्तियों में ही आपने समझ गए होंगे। वर्ग वैमनस्य। अभी मैं हिंदी बुकशाला पर आपको पढ़ा रही थी प्रगतिवादी काव्य धारा, तो उसमें शोषक और शोषित वर्ग वाली जो हम बात कर रहे थे, शोषक और शोषित खर्राटे शोषित और शोषक वर्ग वाली जो बात कर रहे थे, वहाँ पर भी यही चीज़ आई थी, ठीक है? तो अब कहानी पढ़ेंगे जिसके प्रमुख पात्र कौन है? मोहन, जो एक ब्राह्मण युवक है, ठीक है? तो अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, बाकी मैं आपको पाठ के बीच बीच में बताती हुई चलूँगी। जो परीक्षार्थी पहली बार इस चैनल पर हैं, अब तक इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सभी से जो नए परीक्षार्थी चैनल से जुड़ रहे हैं, आपसे नम्र निवेदन है कि आप प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें। इसके अलावा इसी चैनल का दूसरा भाग है हिंदी बुकशाला, जहां पर आपको पूरी पूरी किताबें उपलब्ध हैं, तो वो भी आप ज़रूर चेक करें। और इसकी प्लेलिस्ट में आपको गोदान, आपका बंटी जैसे फेमस उपन्यास सहित कई नाटक और निबंध, तो लगभग आपके नेट परीक्षा के सारे निबंध, असिस्टेंट प्रोफेसर के जो भी हिंदी साहित्य के बेहतरीन और प्रसिद्ध निबंध हैं उनकी अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है। शुक्ल के निबंध की अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, टीजीटी पीजीटी की अलग से प्लेलिस्ट है, पुराने पेपर्स की प्रैक्टिस सेट्स हैं, प्रैक्टिस बुक है, नेट के पुराने पेपर सहित ऐसा बहुत कुछ है जो आपके काम का है। तो कृपया करके प्लेलिस्ट आप लोग जरूर चेक करें एक बार। आइए प्रारंभ करते हैं गलता लोहा। मोहन के पैर <coughs> सॉरी मोहन के पैर अनायास ही शिल्पकार टोले की ओर मुड़ गए। उसके मन के किसी कोने में शायद धनराम लोहार के ऑफर की वह अनुगूंज शेष थी, जिसे वह पिछले तीन चार दिनों से दुकान की ओर जाते हुए दूर से सुनता रहा था। निहाई पर रखे लाल गर्म लोहे पर पड़ती हथौड़े की धप धप आवाज, ठंडे लोहे पर लगती चोट से उठता ठनकता स्वर और निशान साधने से पहले खाली निहाई पर पड़ती हथौड़ी की खनक, जिन्हें वह दूर से ही पहचान सकता था। लंबे बैंट वाले हंसुए को लेकर वह घर से इस उद्देश्य से निकला था कि अपने खेतों के किनारे उग आई कांटेदार झाड़ियों को काट छांट कर साफ कर आएगा। बूढ़े बंशी दर्जी के बूते अब वह यह काम नहीं रहा। बूढ़े वंशी दर्जी के बूते का अब यह सब काम नहीं रहा। यही क्या, जन्म भर जिस पुरोहिताई के बूते पर उन्होंने घर संसार चला चलाया था, वह भी अब वैसी कहाँ कर पाते हैं। तो ये ऐसा लग रहा है कि ये वंशीधर जी जो हैं ये मोहन के पिता हैं। यजमान लोग उनकी निष्ठा और संयम के कारण ही उन पर श्रद्धा रखते हैं, लेकिन बुढ़ापे का जर्जर शरीर अब उतना कठिन श्रम और व्रत उपवास नहीं झेल पाता। सुबह सुबह जैसे उससे सहारा पाने की नीयत से ही उन्होंने गहरा निश्वास लेकर कहा था। क्या कहा था? आज गणनाथ जाकर चंद्रदत्त जी के लिए रुद्री पाठ करना था, अब मुश्किल ही लग रहा है। यह दो मील की सीधी चढ़ाई अब अपने बूते की नहीं, एकाएक ना भी नहीं कहा जा सकता, कुछ समझ में नहीं आता।
<coughs> सॉरी। मनमोहन उनका आशय न समझता था, ऐसी बात नहीं, लेकिन पिता की तरह ऐसे अनुष्ठान कर पाने का ना उसे अभ्यास ही है और ना वैसी गति। पिता की बातें सुनकर भी उसने उनका हल, उनका भार हल्का करने का कोई सुझाव नहीं दिया। जैसे हवा में बात कह दी गई थी, वैसे ही अनुत्तरित रह गई। पिता का भार हल्का करने के लिए वह खेतों की ओर चला था, लेकिन हंसुए की धार पर हाथ फेरते हुए उसे लगा कि वह पूरी तरह कुंद हो चुकी है। धनराम अपने बाएँ हाथ से धौंकनी फूकता और दाएँ दाएँ हाथ से भट्टी में गर्म होते लोहे को उलट पुलट रहा था। मोहन भट्टी से दूर हटकर एक खाली कनिस्तर के ऊपर बैठा उसकी कारीगरी को पारखी निगाहों से देख रहा था। मास्टर त्रिलोक सिंह तो अब गुजर गए होंगे, मोहन ने पूछा। वे दोनों अब अपने बचपन की दुनिया में लौट आए थे। धनराम की आँखों में एक चमक सी आ गई, वह बोला, मास्टर साहब भी क्या आदमी थे लला। अभी पिछले साल ही गुजरे, सच कहूँ आखिरी दम तक उनकी छड़ी का डर लगा ही रहता था। दोनों हो हो करके हंस दिए। कुछ क्षणों के लिए वे दोनों ही जैसे किसी बीती हुई दुनिया में लौट गए। गोपाल सिंह की दुकान से हुक्के का आखिरी कश खींचकर त्रिलोक सिंह स्कूल की चार दीवारी में उतरते हैं। थोड़ी देर पहले तक धमा चौकड़ी मचाते, उठा पटक करते और बांझ के पेड़ों की टहनियों पर झूमते बालकों को जैसे सांप सूंघ गया। और कड़े स्वर में वे पूछते, प्रार्थना कर ली तुम लोगों ने? यह जानते हुए भी कि यदि प्रार्थना हो गई होती तो गोपाल सिंह की दुकान तक उनका संवेश स्वर पहुँचता ही। त्रिलोक सिंह जी घूर घूर कर एक लड़के को देखते हैं, फिर वही कड़कदार आवाज़, मोहन नहीं आया आज? मोहन उनका चहेता शिष्य था। पुरोहित खानदान का कुशाग्र बुद्धि का बालक पढ़ने में ही नहीं, गायन में भी बेजोड़। त्रिलोक सिंह मास्टर ने उसे पूरे स्कूल का मॉनिटर बना रखा था। वही सुबह सुबह, हे प्रभु आनंद दाता ज्ञान हमको दीजिए का पहला स्वर उठाकर प्रार्थना शुरू करता था। तो ये उसी मोहन की कहानी है। और मास्टर का नाम क्या है? त्रिलोकचंद, त्रिलोक सिंह। मोहन को लेकर मास्टर त्रिलोक सिंह को बड़ी उम्मीदें थी। कक्षा में किसी छात्र को कोई कक्षा में किसी छात्र को कोई सवाल न आने पर वही सवाल वे मोहन से पूछते और उसका अनुमान सही निकलता। मोहन ठीक ठाक उत्तर देकर उन्हें संतुष्ट कर देता और वे फिर उस फिसड्डी बालक को दंड का देने का भार मोहन पर डाल देते। पकड़ इसका कान और लगवा उसे दस उठक उठक बैठक, वे आदेश दे देते। धनराम भी उन अनेक छात्रों में से एक था जिसने त्रिलोक सिंह मास्टर के आदेश पर अपने हमजोली मोहन के हाथों कई बार बेंत खाए थे या कान खिंचवाए थे। मोहन के प्रति थोड़ी बहुत ईर्ष्या रहने पर भी धनराम प्रारंभ से ही उसके प्रति स्नेह और आदर का भाव रखता था। इसका एक कारण शायद यह भी था कि बचपन से ही मन में बैठा दी गई जातिगत हीनता के कारण।
धनराम ने कभी मोहन को अपना प्रतिद्वंदी नहीं समझा, बल्कि वह इसे मोहन का अधिकार ही समझता रहा था। बीच बीच में त्रिलोक सिंह मास्टर का यह कहना कि मोहन एक दिन बहुत बड़ा आदमी बनकर स्कूल का और उनका नाम ऊँचा करेगा, धनराम के लिए किसी और तरह से सोचने की गुंजाइश ही न रखता था। और धनराम, वह गाँव के दूसरे खेतीहर या मजदूर परिवार के लड़कों की तरह किसी प्रकार तीसरे दर्जे तक ही स्कूल का मुँह देख पाया था। त्रिलोक मास्टर कभी कभार ही उस पर विशेष ध्यान देते थे। एक दिन अचानक ही उन्होंने पूछ लिया था, धनुबा, तेरह का पहाड़ा सुना तो? बारह तक का पहाड़ा तो उसने किसी तरह याद कर लिया था, लेकिन तेरह का ही पहाड़ा उसके लिए पहाड़ हो गया था। तेरह एकम तेरह तेरह दूनी चौबीस, सटक। एक संटी उसकी पिंडलियों पर मास्टर साहब ने लगाई थी कि वह टूट गई। गुस्से में उन्होंने आदेश दिया, जा, नाले से एक अच्छी मज़बूत संटी तोड़ कर ला, फिर तुझे तेरह का पहाड़ा याद कराता हूँ। त्रिलोक सिंह मास्टर का यह सामान्य नियम था, सजा पाने वाले को ही अपने लिए हथियार भी जुटाना होता था। और ज़ाहिर है कि बलि का बकरा अपने से अधिक मास्टर के संतोष को ध्यान में रखकर टहनी का चुनाव ऐसे करता जैसे वह अपने लिए नहीं बल्कि किसी दूसरे को दंडित करने के लिए हथियार का चुनाव कर रहा हो। धनराम की मंदबुद्धि रही हो या मन में बैठा हुआ डर कि पूरे दिन घोटा लगाने पर भी उसे तेरह का पहाड़ा याद नहीं हो पाया था। छुट्टी के समय जब मास्टर साहब ने उससे दोबारा पहाड़ा सुनने को कहा तो तीसरी सीढ़ी तक पहुँचते पहुँचते वह फिर लड़खड़ा गया था। लेकिन इस बार मास्टर त्रिलोक सिंह ने उसके लिए लाए हुए बेंत का उपयोग करने की बजाय जवान की चाबुक लगा दी थी। तेरे दिमाग में तो लोहा भरा है रे, विद्या का ताप कहाँ लगेगा इसमें? अपने थैले से पाँच छह दरातियाँ निकालकर उन्होंने धनराम को धार लगा लाने के लिए पकड़ा दी थी। किताबों की विद्या का ताप लगाने की सामर्थ्य धनराम के पिता में नहीं थी। धनराम हाथ पैर चलाने लायक हुआ ही था कि बाप ने उसे धौंकनी फूकने या सान लगाने के कामों में उलझाना शुरू किया और फिर धीरे धीरे हथौड़े से लेकर घन चलाने की विद्या सिखाने लगा। फ़र्क इतना ही था कि जहाँ मास्टर त्रिलोक सिंह उसे अपनी पसंद का बेंत चुनने की छूट दे देते थे, वहाँ गंगाराम अर्थात धनराम के पिता इसका चुनाव स्वयं करते थे और जरा सी गलती होने पर छड़, बेंत, हत्ता जो भी हाथ लग जाता उसी से अपना प्रसाद दे देते। एक दिन गंगाराम अचानक चल बसे तो धनराम ने सहज भाव से उनकी विरासत संभाल ली और पास पड़ोस के गाँव वालों को याद नहीं रहा कि वे कब गंगाराम से, गंगाराम के आफर को धनराम का आफर कहने लगे थे। प्राइमरी स्कूल की सीमा लांघते ही मोहन ने छात्रवृत्ति प्राप्त कर त्रिलोक सिंह मास्टर की भविष्यवाणी को किसी हद तक सिद्ध कर दिया तो साधारण हैसियत वाले यजमानों की पुरोताही करने वाले वंशीधर तिवारी का, तिवारी जी का हौसला बढ़ गया और वे भी अपने पुत्र को पढ़ा लिखा कर बड़ा आदमी बनाने का स्वप्न देखने लगे। पीढ़ियों से चले आते पैतृक धंधे ने उन्हें निराश कर दिया था। दान दक्षिणा के बूते पर वे किसी किसी तरह परिवार का आधा पेट भर पाते थे। मोहन पढ़ लिख कर वंश का दारिद्र्य मिटा दे, यह उनकी हार्दिक इच्छा थी, लेकिन इच्छा होने भर से सब कुछ नहीं हो जाता। आगे की पढ़ाई के लिए जो स्कूल था वह गाँव से चार मील दूर था। दो मील की चढ़ाई के अलावा बरसात के मौसम में रास्ते में पड़ने वाली नदी की समस्या अलग थी। तो ये पाठ आज की एक वीडियो में पूरा नहीं हो पाएगा, इसीलिए जो है इस पाठ को हम कल के वीडियो में पूरा करेंगे। तो आशा करती हूँ आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। बाकी अधिक से अधिक थोड़े से लोगों को आप केवीएस वालों को इसे सेंड करें, एनसीईआरटी के जो बच्चे आपके पास इलेवन ट्वेल्थ के उन्हें सेंड करें, इनको शेयर करें। मिलती हूँ आपसे हिंदी बुकशाला के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।